प्रमात्मा की सासन को पाने के पस्चात हर एक बव्य जीवात्मा आत्मकल्यान करके परंपत को प्राप्त करना चाहती हैं हर एक व्यक्ति के मनकंद्रिक जिग्न्यासा होते कि जल्दी से जल्दी संसार के द्वन से दूर हट करके 700 सुख को प्राप्त करें और सास्व सुको प्राप्ध करने के लिए हम लोगों को आज प्रयास भी करना चीए और प्रयास से व्यक्ति को सबलता भी मिलती है आज सोतंतरता दिवस है भारत की आजाती का आज दिन है आप लोग मन से विचार करिजे क्या भारत सही रूप से सतंतर है और आप ये भी बताएं कि आप लोग खुद सोतंत्र हो आप स्वियम सोतंत्र हो भारत के लिए तो हम लोग परियास करते हैं कि भारत सोतंत्र हो गया और भारत सोतंत्र है ये भी आप लोग सब कुछ कहते हो और आज सोतंत्रता का दिवस मनाया जाता है जगा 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 जितने भी भारत के Collector'd Office है या प्रदान मंत्री त्यादी जितने भी CM वगरा सबदब आज की तारीक अंदर जगा जगा पर भारतिय द्वज लहराते हैं हम लोग तो सवतन्तरदा के गितगाह देते हैं क्या सही मायने में हम सवतन्तर है आप लोग जरूर कहें दोगे भारत सवतन्तर है भारत को सवतन्तर वे कितने साल हो गए हां सततर साल और अब कितने साल बाकी है जब अंग्रेजों की हुकुमत थी अंग्रेजी 200 साल तक यहां पर राज्य किया था जब भारत को सवतन्तर रता दी थी तब भारत को सो साल की लीस के उपर सवतन्तर रता दी है तेवी साल के बाद यह वापस हुकुमत अंग्रेजों के पास तली जाएगी इत्यास को पढ़ोगे तब आप लोगों को पता चलेगा कि इत्यास क्या बताता है अरे वो तो भारतिय समिदान का इत्यास बोल रहा हमारा इत्यास का वो भी आपको पता नहीं है हमारे इत्यास को जानोंगे तब पता चलेगा क्या आप लोग सही रूपते सतंत्र हो अपने जीवन कंदर अपने जीवन कंदर देख कर के चलोगे तब पता चलेगा हम कितने सतंत्र आज की तारिक अंदर सवतंत्र दिवसन जरूर मनाते हैं लेकिन अपनी आत्मा से पूछे आप सवतंत्र हो या परतंत्र हो आत्मा की पास में जो आओगे था पता चलेगा आत्मा तो स्वेम कहते हैं कि आप लोग सारे के सारे परतंत्र बने हुए हो परतंत्र इतले हैं कि किसी व्यक्ति को कोई जीवन कंदर कोई इंद्रे विजयता भी नहीं बनना है पांचों की पांचों इंद्रे के विजयता बनता है तब उसको लगता कि आज हम लोगों ने अपने जीवन कंदर कुछ सवतंत्रता पाई ही है हमें तो हमें तो अपने जीवन कंदर देखना है कि हम लोग कितने इंद्र वीदेता बने आज की तारीक कंदर सवतंत्रा कौन कहलाता व्यक्ति आज और आप लोग तो जब बात यह बाती होती है बड़ी बाती होती है तो आप लोग तो सब बायें चड़ाके बेतों को हम सोतंत्रा हैं केते के नहीं के तो आप लोग और गर में किसका चलता है बोलो आप अरे जोर से तावाज निकालो डरते क्यों यार होम निश्टर का फिर सोतंत्र को परतंत्रा कहां है सोतंतर था आपकी आज की तारीक अंदर आप विचार करके रहोगे तब पता चलेगा हम कितने सोतंतर अपने जीवन के अंदर घर में भी हमारा नहीं चलता है हम हर चीज के अंदर परतंतर बने वे बैठे भूमते हैं और यहां आकर के कहते हैं हम सोतंत्र है अरे कहां हैं सोतंत्र था आपकी अपने जीवन के अंदर मानता हूं दिल आप लोगों का भारतिया है और दिमाग पूरा का पूरा पास्चात्य से लिक के अंदर आप लोगों के जया चल रहा है बाई ये रूप से आप लोग कह सकते हो मैं सौतंत्र हूँ अध्यात्मिक रूप से जानो तब पता चलता कि अध्यात्तिक रूप में व्यक्ति अपनी संस्कृति के साथ में सौतंत्र बनता है आज कहा है अपने जीवन के अंदर अपनी संस्कृति सारी की सारी संस्कृति को हम लोगों ने तार तार करके रख दिया है चाहे कैसी भी संस्कृति ले लो आप हमारा पैर्वास क्या था हमारा पैर्वास क्या था दोती और कुड़ता और आज दोती, कुर्ता, साफा या टोपी जो भी था और आज अंग्रेज लोगों नो हुकमत चलाई भारतिय संस्कृति को चोड़ करके पास जाते संस्कृति के अंदर जी रहे और आप उपर से के तो गम सौतंत्र है पैंट और शट वो पैना करके गए आप लोगों को उन्होंने कभी कोई धोती और धबा पैन करके नहीं गए वो यहां से यह सबसे पहली आप लोगों ने बदलाव किया और आज की तारीक अंदर आप लोग माता हैं बेने भी रुभाई लोग भी जीन्स महुत पैनते हैं पचाश साथ साल की भी और जीन्स पैनती है जीन्स क्यों पैनी जाती है पता है आपको फॉरेन में ठंडी बहुत परती है ठंडी के काण वो आठाट दस दिन दिन कपड़े धोते नहीं पंदर बीस बिन दा जब तक ना फटे तब तक उसको पैने रहते हैं और यहां कहां कहीं संस करती है आपकी यह परतंतरता आप लोगों ने अपना करके रखी है और यहां तो क्रेज है बेनों का भी आपकी संसकर्टीłe Kannad कि हर चीज के अंदर देख लो आपो लोग सारी की सभा संसकर्ति को बदल कर सकर्कर रखें पास्चाथ के संसकर्ति के अंदर अंदर यह लुग जी रहीं और जीने के बाद आप लोग के तो को मैं सौतंतर हूं कहने पीने के अंदर भी ले की उपर से ये बोलते हो आप नीचे जितना बैठ करके आराम से खाया जाता है उतना आप तो सब डाइनिंग टेबल पर खाने वाले लोग वे आरए और वो हाथ से जो खाया जाता है और वो आज कल क्या वो कांटे वाले च्वमच आते हैं न हाँ उससे खाती हो उससे पेट बरता हाथ से पहले तो लोग घात खाता था न खाने के बाद अंगुली को बार मार चूसता को उसका रस आजाए चमच में आता है वैसा कोई रस आपको किसने बदली ये संस्कृति आप तो कहतों न सवतंतर है ये सवतंतर ना हमारी जो हाथने नीचे बैड़ करके हाथ से व्यक्ति खा करके जो रस लेता है वो रस किसी भी चमच में नहीं आने वाला है ये संस्कृति कितने बदली और पांच्चत ये संस्कृति की जो ड्रसस आती है वो कि वो आप लोग और वो ही माताई बैने अपना रही है यह संसक्रति किस ने बदली बासा की ओड़ चले जाओ और आज की तारिक अधर अप लोग नहीं बोलता तो आपको हिंद सम्झा जाता यह तो बेलकुल बेकवर्ड लोग है मातर बासा तक को हम लोग भूल गए हैं आज की तारिक अधर जो संस्कृति हमारी मात्र बासा की थी उस मात्र बासा की संस्कृति तक को हम लोग आज लोग उन छोड़ डा लिए और इंगलिस के अंदर डाट वूट करते हो ये बेचारे बुजर जितनी मात हैं मैंने भाई बेटें इंगलिस नहीं आते हैं आप क्या बोलते हैं उनको पता हैं ये कुछ सोते हैं हम तो हमारा बेटा इंगलिस बोल रहा है और गालिया निकाल रहा है क्या कर रहा है क्या पता आप लोगों को ये संस्कृति किसने बदली अपने आप से विचार करो तब पता चलेगा कि सारी की सारी संस्कृती हम लोग हमारे जीवन के अंदर बादल चुके हैं और धर्मिक प्रवत्ति के अंदर भी आप लोग यहां पर किस चर्चों के अंदर जाते हो जो चर्च के अंदर चलता वो ही सारी की सारी व्यावस्ता आप लोग यहां पर चाते हो वहाँ पर तो क्या चर्फ में जाते हैं आपको टेबल कुर्सी लगी है जो व्यक्ति जाता है वहाँ टेबल कुर्सियों के उपर बैड़ करके प्रेयर करता बगर इसाम मसी की और आप यहाँ पर भी और जो नीचे बैड़ सकते हैं वो भी नीचे बैटने के लिए तयार नहीं है उनको भी कुर्सी चीए यह संसकर्थी किसने बदली चिंतन कीजेगा आप लोग आपके तो नाम सौतंतर है सौतंतर तो हो या परतंतर हो आप लोग जीवन का अंदर अपनी संसकर्थी को बदल करके दूसरों की संसकर्थी में जीना यह सबसे बड़ी परतंता था आपके लोगों के लिए हकुमत वो दो सो साल तक चलाए और उन्होंने अपने कानून यहां पर बना करके उन कानूनों के आदार पर जीते है सारे के सारे काले कानून को हम लोग उस तरह से ची रहे थे यह तो कोई जैन बैठा है वहाँ वो घ्रह मंत्री सारे के सारे अंग्रेजों के कानून बदल डाले एक जोलाई से सारे के सारे कानून बदल डाले उसने संसकर्थी को अपना करके संसकर्थी को कैसे छोड़ सकते हो आप अपनी स्वियम की संस्कृती है और उस संस्कृती को आप लोग धुमिल करते हो और उपड़ से के तो एक हम इसमें अरजस नहीं होते हैं बाई या पास्चात्य संस्कृती को अपना करके फिर जैनत्व की संस्कृति को आप कैसे अपनी जीवन का अंदर ग्रैंड करोगे अर थोड़े दिन बाद ऐसा समय आएगा आपका कि वो पेंड रहे में से चालू को रहे पड़ती हों कराने वाले भी वो ही मिलेंगे आप क्योंकि आप तो अपने बच्चों को हैंसम बनाना चाहते हो अलग-लग-लग-लग क्लासिस में भेजना चाहते हो लेकिन किसी माता पिता की इच्चा नहीं होती है कि बच्चों को पारसला बेज करके धार्मिक संसकार दें जिससे कि उनका जीवन पल्वित बन जाए कितने आते हैं सुन्दर नगर में इतने गर होते हैं बारा पंद्रा बच्चे भी पूरे नहीं है और दूसरी दूसरी क्लासेश में बेजने के लिए आप लोग तयार रहते हो जिससे हमारी संस्कृती मजबूत होती है उस संस्कृती के प्रति लापरवा सबसे पहले हम लोग है यहां तो अनुबू किया मैंने बच्चों को भी संड़े को परवाव ना दे दो सारे माता पिता बच्चों को मंदिर बेज देंगे छुटी के दिन और जिस दिन परवाव ना बंद हुई माता पिता बच्चों को बेज ते भी नहीं है अरे यह क्या संस्कृती आपकी अपने धरम के बढ़ती इतनी निरस्त है आप लोगों को खाली प्राइस के पीछे बच्चों को बेजने का है बच्चों को सुसंस्कारों से सिंचित करने का सबसे पहला कर्तब या माता पिता का बनता है माता पिता को ओना चीए कि बच्चों को रोज मंदिल लेकर रखे जाएं रईवार के दिन कोई किस्चन बाकी नहीं रहता सबी जन प्रेयर करने के लिए अपने चर्चों में चले जाती है वहाँ भी तिन चार तरह के किस्चन है कोई एक तरह के नहीं है वो और आप लोग चुटी के दिन बच्चों को लाते हो नहीं नहीं अभी सोने दे वो अच्चा भी कहाँ सोने दा चुटी है दस बजे उटेंगे सांती से क्या संसकार दोगे आप लोग अपने बच्चों के जीवन के अंदर ये सब बैठें यहां पर सब सुन रहे हैं अपने मंदिर जाने के लिए आप लोगों को तकली पढ़ती है और रहिवार के दिन बैल्ट बांद करके कहां कहां जाते हो आप लोग वो भी बैठें यहां पर बोलेंगे कोई नहीं आज सब सुनेंगे अच्छी तरह और आपको सब को पता कहां जाते हैं वो लोग हम हमारे धर्म से भी मुख बन रहे हैं हमारी संस्कृति से दूर अट रहे हैं और आप लोग के तो कहां हम सवतंतर हैं क्या है सवतंतर था आपके जीवन के अंदर अध्याक्मिक द्रश्टी से सोचोगे तब पता चलेगा कि मैं अपने जीवन का अंदर अपने धर्म के प्रती कितनी रूची लगा कर गे उसके साथ मैं जी रहा हूँ सारी की सारी संस्कृति आपने धूमिल कर ड़ लग जैनत्व संस्कृति को धूमिल करने का सबसे बड़ा हाथ आप लोगों का कैसी सवतंतर था आपको पांचों के पांचों इंद्रियों के प्रती भी हमारी सवतंतर था नहीं है इंद्रिय वियता होता ना वो सवतंतर था कहलाता है अरे कम से कम इंद्रियों को तो जीतो आप लोग आंकान नाक जीब और इस वर्स ये पांच इंद्रियां पांचों को तो जीत जाओ आप परमात्मा माविर अपने आप से सौतंतर बन गए जो व्यक्ति अपने जीवन का अंदर सौतंतर का अपना वास्ति भी करते क्या सौतंतर का अपने आपको अपने आपकी नियंतरण में रहना अपने आपको अपने नियंतरण में रहना और आपके पास रिमोट किसका चलता है किसका चलता है रिमोट अपने आपको अपने आपके नियंतरंड में रहना आप अपने आपके नियंतरंड में हो या आपको और कोई नचा रहा है कम से कम वीचार तो करो अपनी जीवन कंदन सुराज्य की अपिक्षा सवराज्य के सवराज्य बनाना चाहिए पहले तो सवराजय बनेगा तो सुराजय सोते ही बन जाएगा हम लोग कितने हैं सवराजय के प्रती क्या कभी विचारते हैं आत्मा के समान हमारी संस्कृति कहलाती है और उस संस्कृति के प्रती जागरत बनना हमारा सबसे बड़ा कर्तविया है और जब तक हम संस्कृति कवरती जागरती नहीं बनेंगे तो कोई दूसरा अगर के आपको जगाए का नहीं हम भले पास्चात्य संस्कृति कंदर उतर चुके अपने जीवन को इतना अपने जीवन को उस तरफ ढाल चुके है कम से कम अपने जीवन के अंदर अपनी संस्कृति का तो ख्याल रखो आप आपको सोतंत्र बनना तो अपनी संस्कृति का प्रती जागरत तो बनो कम से कम तब जाकर के लगेगा किने हम सच्चे सोतंत्र कहलाते हैं भारत का तो 23 साल के बाद क्या हो ना वो तो समय बताएगा लेकिन क्या आज की तारिक के अंदर हम सौतंत्र है भले भारतिय कलेंडर के अंदर आज भारतिय सौतंतर का दिवस कहलाता है क्योंकि अंग्रेज हुकुमत ने 100 साल की लीस दिये इंडिया को सौतंतर दी अब आप अपने आप से जाने का कि अपने जीवन के अंदर हम लोग क्या कर रहें अपनी संस्कृति के प्रती जागरत बरके कम से कम उसके प्रती तो आप सलतंत्र बनो प्रमात्मा माविर स्वामी ने का अपने कर्मों को अपने खुद को तोड़ना है खुद को तोड़ा गए वो व्यक्ति परमपा सास्वत सुख को प्राप्त कर सकता तब जाकर उन्होंने अपनी आप को देखा अपनी आत्मा के पर लगए कर्मों के बंदनों को तोड़ने की पूरी की पूरी चेस्टाएं की और पूरी चेस्टा करने बाद करमों को तोड़ा तब जाकर के केवल गयान केवल दर्सन की प्राप्ति भी अपने आप को अपने आप के अंदर सोतंत्र बने वो और सोतंत्र जो बन जाता है वो सत्य को पा जाता है सत्य को पाया और दुन्या को सत्य की राद दिखाई और राद दिखाने के बाद भी आज हम सत्य की राद पर चलने के लिए तैयार ने परमात्मा के बताएं अनुसार और जो व्यक्ति परमात्मा के बताएं अनुसार बले आप संयम ने ले सको सिरावक के बार्या-णूतराउं का धारन करते वे सचय सु सरावक तो बन सकते हो आप कम से वे इतनी तो बन के अंदरे खावनाए होनी चिये कि नहीं आज हमें सतंत्र हूँ तो मेरी अपनी आत्मा के प्रती सतंत्र बनना अपनी जेनत्व संस्कृति के प्रती सवतंत्र बना, तब जाकर के हमें सवतंत्रता का सुख प्राप्त होगा आप लोगों से इतना ही कौँगा अपनी संस्कृति के प्रती, अपने जेनत्व के प्रती, सच्चे सवतंत्र बन करके आत्मकल्याण के मारके उपर आगे बड़े इसी मनुभावना के साथ जिन आगया विरुत कुछ काओ तो मनुअचन काओ इसे मिच्छाओ स्वत तंत्र का अरत होता है स्वत यानि अपना तंत्र यानि की विवस्था अपने जीने के लिए अपने रहने के लिए अपने सभी कारियों के लिए अपनी विवस्था इसका नाम है स्वतंत्रता यरी हम परतंत्रता दूसरे के द्वारा दी गई विवस्था दूसरे के द्वारा दिये गई नियम कानून विधियां उनके अनुसार जीते हैं तो वह परतंत्रता है जेन परंपरा में स्वतंत्रता के लिए सबसे ज्यादा अगर कोई चेट की आवश्चक्ता है स्वतंत्रता के लिए तो सैयम को बतलाया है वह स्वतंत्रता स्वतंत्रता नहीं जिसे पालेने के बाद आप वापिस परतंत्र बन जाएं फिर से कहना चाहता हूँ उस स्वतंत्रता का कोई ज्यादा मुल्य नहीं जिसे पालेने के बाद आप बाद में परतंत्र बन जाएं स्वतंत्रता वही है कि आप हमेशा के लिए दूसरों के द्वारा बनाए गए बंधनों से दूसरों के द्वारा बनाए गए व्यवस्थाओं से नियमों से छूट जाएं उसका नाम है स्वतंत्रता श्रमण भगवान श्री मामिर स्वामी जी सही मायने में स्वतंत्र बन गए और उन्होंने स्वयम को अनुशासित बनाए रखने के लिए स्वयम को स्वयम की व्यवस्था दे एक बार वापिस श्रमण भगवान श्री मामिर स्वामी जी स्वतंत्र इसलिए बन गए कि उन्होंने इंद्रियों की व्यवस्था को नहीं स्विकरा उन्होंने अपने चंचल मन की व्यवस्था को नहीं स्विकरा उन्होंने मात्र आत्म हित के लिए कि मेरी आत्मा का हित किस रीटी से मैं सिद्ध कर लूँ उसके लिए उन्होंने खुद ने एक व्यवस्था बनाए चाहे वह व्यवस्था उनसे पहले के तिर्थंकर भगवन तो ने जी परंतु इन्होंने उस व्यवस्था को अपनी समझ शक्ती से अपनी श्रद्धा सक्ती से उसको बिलकुल स्विकार लिया कि नहीं यह व्यवस्था बिलकुल सही स्वतंत्रता दे सकते हैं तो उन्होंने सबसे पहले क्या किया सबसे पहले उन्होंने क्या किया आप लोगों से मैं पूछना चाहता हूँ दिख्षा लेते ही सबसे पहले दिख्षा ली सबसे अपने आपको छुड़वा लिया दिख्षा का मतलब लुचन दिख्षा का मतलब वस्त्र परिवर्तन दिख्षा का मतलब वस्त्र परिवर्तन के साथ में अपने संस्कार अपनी भावनाओं का परिवर्तन अभी तक जिन व्यवस्थाओं के अंतरगत वे जी रहे थे समझ बूज करके उन सारी की सारी व्यवस्थाओं को तिलांजली दे दी ये स्वतंत्र होने वाले का लक्षन है वस्त्र बदले अरे वस्त्र बदले भी न सही जो पहले से वस्त्र धारन कर रखे थे उन वस्त्रों को उतार दिया यानि की पहले के ग्रियस्त जीवन के जितने भी संस्कार थे जितने भी संबंद थे चाहे वह मुह भरे हों चाहे वे वासना भरे हों चाहे वे राग और देश से संबंद रखने वाले हों चाहे वे पुन्य और पापवरित्यों प्रवरित्यों से जुड़े हुए हों उन्होंने का कि यार इन सब पुराने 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 संस्कारों को छोड़ना पड़ेगा और उन्होंने छोड़ दिया बुझदाड़ी की लोचकर डाली सिर के बाल लोचक डाले जो पुराने कशायों के संस्कार थे सबको उन्होंने उखाण फेका ये देखिए कैसे स्वतंत्रता की और परमात्मा बढ़ रहे फिर आगे बढ़ते हैं लोचके बाद स्वतंत्रता का एक संकल्प जिसे संकल्प को हम कहते हैं कि सव्वम सावज्जम जोगम पच्चक कामी मन वचंग और काया इन तिनों में से आत्मा का सबसे नज़दी की नाता अगर किसी से है तो वह मन से है तो उनोंने अपने मन को कहा कि भेया अब परादिन्ता नहीं चाहें नहीं चाहें उनोंने अपने बचंद पर उन्होंने अपनी काया पर उन्होंने अपनी इंड्रियों पर खुद की व्यवस्था के अनुसार अंकुष लगाए स्वतंत्रता के लिए यह प्रयास आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं उन्होंने सोचा मैं दूसरों से संबंद बोल करके बनाता हूँ यदि मैं बोलू ही नहीं तो मैं किसी दूसरे से संबंद भी नहीं बना सकता और इतना ही नहीं यदि मैं दूसरे से संबंद नहीं बनाऊंगा तो दूसरे भी मुझसे संबंद नहीं बनाएंगे चलो मौन जीस दिन दिख्षा ली उस दिन से मौन कि कोई गफशप नहीं कोई बाचिक नहीं मन के उपर अंकुष काया के उपर अंकुष ये स्वतंत्रता की रीती है जैन परंप्रा के आगे बढ़ो आगे बढ़ो स्वतंत्रता की शेली में अगर हम अपनी आत्मा को कर्मों से सर्वता छुटकारा दिलवा देना चाहते हैं तो एक व्यवस्ता सैयम की व्यवस्ता है और वह सैयम की व्यवस्ता के अंतरगत एक काम करता है वह बहुत महत्व पुर्ण काम था और प्रतेक तिर्धंकर भगवंत की तो पक्की परन्तु प्रतेक जेन व्यक्ती की भी वह साधना है यदि हम वह साधना न करते हूं तो करें और वह साधना थी कायोच सर्ग के काया शरीक उत्सर त्याग काया का त्याग करके तो कुछ भी साधना नहीं की जा से काया में रहते हुए ही काया के प्रती ममता का त्याग काया में आत्मा के रहते हुए ही काया के प्रती अपनत्व का त्याग काया में रहते हुए ही काया को और मन को अच्छे लगने वाले विश्यों का पदार्थों का त्याग ऐसी प्रक्रिया का नाम है कायोच सर्ग फिर से कहना चाहता देखिए आज स्वतंत्रता दिवसे स्वतंत्रता किस तरीके से हमारे परमात्मा ने पाई और ऐसी स्वतंत्रता पाई जिसके बाद वे कभी भी परतंत्र नहीं हुए कायोच सर्ग की साथ नहीं करते थे वे जहां कहीं पर भी जाते खड़े रहते और इतना ही नहीं जिस मुद्रा में वे खड़े रहते उस मुद्रा का नाम ही पड़ गया कायोच सर्ग मुद्रा काया का त्याग काया के विशियों का त्याग इंद्रियों के विशियों का त्याग काया को जो अच्छा लगे उनके प्रती न राख और काया को जो आमनोग्या अच्छा न लगे प्रती कुल लगे उस तरीके के उन विशियों के प्रती कोई भी किसी भी प्रकार का द्वेश नहीं किसी भी प्रकार की घ्रिना नहीं जो मिला जैसा मिला किसी भी प्रकार की मन वचन काया से प्रतिक्रिया के बिना उसको स्विकार लेना क्या हम इस तरीके से स्वतंत्र बनना सच्मुच में चाहते हैं जैन व्यक्ति को तो इस हरीती से स्वतंत्र बनने के लिए स्वयम परमात्मा ने एक प्रक्रिया दिये कि भया इस इस रीती से करो काया के चक्कर में नहीं वानी के चक्कर में नहीं मन के चक्कर में नहीं इन तीन चक्करों से परे एक चक्कर चलता है वह चक्कर है स्व का चक्कर आत्मा का चक्कर इस रीती से अपन लोग आत्म चाक्र की शुधी के लिए आत्म चाक्र की स्वतंत्रता के लिए प्रयास करना चाहिए अपने को और इस रीती से मिली हुई स्वतंत्रता का परिणाम भविश्य में कभी भी प्रतंत्रता नहीं सचमुच में स्वतंत्रता अच्छी चीज है मगर योग्य अधिकारिक को दी जाए तो स्वतंत्रता अच्छी चीज है यदी वह किसी योग्य आत्मा आद्मी को दी जाए तो यदी भूल चूक से स्वतंत्रता किसी अजोग्य आद्मी के हथे चड़ गई ना तो फिर वह स्वतंत्रता के नाम पर स्वच्छंदता को बढ़ाएगा और जिस समय स्वच्छंदता बढ़ती है तो उस स्वच्छंदता का तो नियमी यह है कि सबसे पहले मर्यादाओं के बंदनों को तोड़ देना स्वतंत्रता और स्वच्छंदता मैं इतना अंतर समझ करके चलो युग्य आद्मा स्वतंत्रता का अधिकारी है अगर आत्मा स्वच्छंदी है तो समझ लो वो मतवाला हाथी अंकुष के न होने पर जी चाहे इदर उदर गोम फिर करके सब कुछ उजार देता है न क्या नहीं उजारता आप लोगों से मैं पूछ रहा हूं बिना अंकुष का हाथी जिस तरीके से स्वच्छंदता से उजारता ही उजारता मर्यादा मिहीन बन जाता है सचमुच में ऐसे लोगों को स्वतंत्रता क्रिपिया मत दीजिए आदमी को परकिये नहीं तो बहा अनर्थ ही अनर्थ करेगा सचमुच में आज स्वतंत्रता दिवश पर अपन लोगों को अपने आपको स्वतंत्र बनाई रखने के लिए मर्यादाओं में जीना पड़ेगा जिनेंद्र परमात्मा के द्वारा बतलाई गई पद्धती और शैली के अनुसार जीना पड़ेगा तो ही हम पूर्ण रुपेन स्वतंत्र बन सकते हैं अन्यथा स्वतंत्रता के नाम पर फिर कुछ और कुछ आ जाएगा ऐसे परमस्वतंत्रा श्रमन भगवान श्री मामिर स्वामी जी का जीवन अपन लोग वहां तक पहुँच गए थे एक बात मेरी खास रूप से रह गई थी पहले तो मैं वह बात कहना चाहूँगा जी समय त्रिप्रिष्ट मारगी रहता है अश्वग्रिव को देवतालोग वलदेव और वासुदेव के रूप में अचल और त्रिप्रिष्ट की घोशना कर देते हैं सब राजा उनको प्रणाम करता है तीन खंड के वे अधीपती बन जाते हैं तो फिर वे सीधा नगर में नहीं आते वे सीधा एक परवत पर जाते हैं और वहाँ पर एक बहुत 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 बढ़ी एक शिला होती है शिला पर आज तक जितने भी वासुदेव बने होते हैं उन्होंने अपने हस्ताक्षर किये हुए होते वे नाम मिठते नहीं हैं वे नाम मिठते नहीं हैं वो एक उनके पास जो रतन होते हैं उन्हें रतनों से अपना नाम लिखते हैं तो उसने वहाँ जागर के देखा उस शिला का नम थी आख कोटी शिला कोटी शिला और उस कोटी शिला को वासुदेव उढ़ाता है अपने हाथ से तब वह वासुदेव माना जाता है ये तो घोशना कर दी थी परन्तु घोशना के बाद वह जो एक कार्य था वो कार्य भी तरी प्रिष्ट ने किया था गया था पर्मत के पास गया था कोटी शिला के पास उठाया और नीचे रख दी कहां साइन करूँ देखता है उपर से नीचे तक कोई जगह ही नहीं हो मैं तो इस गरों में था कि मैं ही पहला मासुदे मुझसे पहले इतनी मासुदी होगी ऐसे ही चक्रवर्ती भी जब छे खंडों की विडिया पा लेता है तब उसको भी एक शिला के पास जाना पड़ता है शिला को उठाना पड़ता है नीचे रखना पड़ता है और आपने सैन करने पड़ता है जगने इतने सारे इस धर्ती पर वासुदेव हो चुके हैं अभी मान तूट जाता है मैं पहला नहीं हूं नाम मिटाता है और अपना नाम लिखता है और इस रीटी से वह वासुदेव बना और उसी वासुदेव के विशे में परमात्मा श्री आदिनाथ स्वामी जीने कहा था कि यह वासुदेव बनेगा पहला वासुदेव तो यह वासुदेव बन गया नहीं सात्वी नरक में गया बहुत भयंकर करम बान करके वहां से मरा सात्वी नरक से तो फिर वहत्रियंच बनता है एक बात याद रखिए ये परमात्मा के द्वरा बताई गई विवस्था है देव मरकर के तुरंत वापिस देवगती में जन्म नहीं लेता नरकी जीव नारक परियाए में मर करके कभी दूसरी बार तुरंत नारकी परियाए में जन्म नहीं लेता देवताओं और नारकीओं के लिए मरने के बाद अगर कोई गती है तो वह है या तो त्रियंच या फिर मनुश्य और हमारा त्रिप्रिष्ट का जीव मर करके त्रियंच गती में जाता है त्रियंच गती से वापिस नरक गती में जाता है इस तरीके से कभी त्रियंच तो कभी मनुश्य गतीयों में घुमते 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 हैं कई भव किये उन्होंने उन भवों का वर्णन हमारे यहां पर नहीं है परन्तू मनुश्य बन करके उसने कुछ पुन्य कमाया और पुन्य कमा करके वहां हमारा त्रिप्रिष्ट का जीव अपर विदेह में मू का नाम की नगरी में जो धनन्य राजा थे उनकी पत्नी का नाम था धारिनी उनकी कुक्षी में अवतरन उनका हुआ जिस समय अवतरन हुआ उस समय धारिनी देवी ने चोदह सपने देखे चोदह सपने यही जो यह लगे हुए ना चोदह सपने यही चोदह सपने देखे मगर धूमिल थे राजा को जाकर के उसने कहा राजा ने कहा कि ठीक है बहुत अच्छे सपने देखे तो ने अर्चलाब होगा भोगलाब होगा सुखलाब होगा राज्यलाब होगा अपने कुल में एक बहुत जबर्दस्ट पराक्रमे राजा का जन्म होगा वो कुल की किर्ति को बढ़ाएगा कुल के जच को बढ़ाएगा इत्यारी बहुत सारी बाते कहें फिर भी उसने कहा स्वप्न लक्षन पाठको को बुला करके भी मैं पता करूँगा तुछको बता दूगा बुलाया देख करके उन्होंने कहा धारिनी देवी की कुक्षी में चक्रवर्ती का जीवाया है। ठीक गर्ब काल पूरा हुआ और गर्ब काल पूरा हो जाने के बाद महुत सुख पूर्वक धारिनी देवी माता ने एक पूत्र रत्न को जन्म दिया जिसका नाम रखा गया प्रियमित्र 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 प्रमात्मा अधिनाद स्वामी जी ने कहा था यह प्रथम वासुदेव होगा और प्रियमित्र नाम का चक्रवर्ती होगा वासुदेव और चक्रवर्ती में इतना ही अंतर चक्रवर्ती से आधा बल वासुदेव में होता है आधे बल के अनुसार ही चक्रवर्ती छे खंड का अधिपती होता है तो ये छे का आधा तीन तीन खंड का अधिपती होता है इस तरीके से ये प्रियमित्र नाम का चक्रवर्ति का जीव माता धारिनी दिवी की कुख्शी में आया पांच धाए माताओं से इसका लगातार पालन पोशन किया गया दूज के चंद्रमा की तरह या बढ़ के पेड की तरह धीरे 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 या चंद्रमा की कलाओं की तरह ये धीरे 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 बढ़ने लगा और जब यह योग्य हो गया तब इसके माता पिता जी ने सोचा अब लड़का योग्य हो गया है तो धनंजे राजा ने अपने लिए सैयम धर्म का मार्ग चुना सचमुच में स्वतंत्रता का मार्ग सैयम मार्ग है सैयम मार्ग को चुना और चुन करके वह तो अपने सैयम धर्म का पालन करता है प्रियमित्र कि आयुद शाला में चक्र रत्न की उत्पत्ती हुई वासुदे भी चक्र वर्ती होता है मगर वो चक्र मूल रुप से प्रतिवासुदेव का होता है चक्र वर्ती को भी चक्र रत्न की प्राप्ती होती है जो की उसके पुन्य से उसको प्राप्त होता है आयुद साला में चक्र रत्न पैदा हुआ है समाचार मिले चक्र वर्ती चक्र रत्न की पूजा करता है फिर से कहना चाहता हुआ जीसु चक्र के माध्यम से वहाँ छे खंडों पर विजय पाएगा उसकी पूजा यानि कि उसका सतकार सम्मान उसने खुब खुब सतकार सम्मान किया सतकार सम्मान करने के बाद एक नियम और उस नियम के अनुसार अब चक्र क्या करता है और चक्र वर्ती क्या करता है तो ये सब बातें दस बज गए आज इतना ही कुछ खासूचन रविवार के दिन मंचन के क्रम में जिस रीती से मंचन का क्रम चालू है और प्रत्येक रविवार के दिन अलग-अलग महिला मंडल वाले माताएं भेने श्रमण भगवान महावीर स्वामी दिके पच्ची सो पच्चास में निर्वान वर्ष को ले करके और एक ही भावना से कि श्रमण भगवान स्री महावीर स्वामी दिका जिवन हमको मंचित करके लोगों को दिखलाना है समझाना है उस क्रम में अभी तक कुछ महिला मंडलों ने बहुत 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 शुब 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 प्रियास किया इसी प्रकार से इस रविवार के दिन साद्वी जी महाराज जो कि अपने पंजाब के लिए बहुत उपकारी है और जो नाम जाना पहचाना है वैसे पंजाम में दो साध्यों का नाम प्रमुख है एक तो साध्वी जी श्री देव श्री जी मारा है और दूसरा साध्वी जी श्री मृगावत्य जी मारा सहिब मृगावत्य जी मारा सहिब जी ने गुरु जी माराज श्रीमर विजय समुद्र सुलिश्वर जी माराज सहेब जी की अंतर भावना अंतर इच्छा को मान करके दिल्ली में विजय वल्लब्स मारक के निर्मान में बहुत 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 अपने आपको खपाया ऐसे साद्वी जी माराज सहेब जी के गुणों को उपकारों को और गुरु भक्ती को याद करके उनके नाम को समर्पित जो म्रिगावति श्री जी मारा सहेबरी का मंडल है वो मंडल वाले रविवार के दिल मंचन करेंगे और उसमें वो यही कहानी त्रिप्रिष्ठ वासुदेव के यहाँ पर बताने वाले हैं ऐसा उनकी और से मुझको सूचन दिया गया है दूसरी बात हम लोग जेन परंपरा वाले हर रोच प्रतिक्रमन में श्रूत्र देवी भगवति सरस्वति माता की आराधना करते है विशेश करके बालत बालिकाओं के लिए अपन लोग अब एक दिन बहुत जल्दी का निश्चित करने जा रहे हैं जिस दिन यहां पर भगवति सरस्वति माता दे की एक प्रतिमा भी रखी जाएगी उसका पूजन भी किया जाएगा उसके मंत्रों की आहूतियां भी दी जाएगी उसमें जो कोई भी जुड़ना चाहता है जो कोई भी जुड़ना चाहता है उस व्यक्ति को कुछ जिस मंत्र की आहूतियां दी जाएगी या सरस्वति माता दी के मंत्र का स्मरण उनको याद करना अनिवारिया है ज्यादा नहीं पांच ग्यान है तो पांच माला है तो जपे इस तरीके का एक आयोजन अपने लोग बहुत जल्दी से जल्दी शायद कलकी तारिक में भगवती मातेश्वरी सिरी सरस्वती माताजी का एक मंत्र जो लोग इस प्रक्रिया में जुड़ना चाहें सरस्वती माता जी की ज्यान के लिए शुरुत ज्यान की आराधना के लिए पांचो ज्यान की आराधना के लिए उन सभी ज्यनों को हम शैज मंत्र भी दे दे और याद रखिये मेरे दिवताओ हमारे यहाँ सरस्वती माता जी को ब्रह्मी कहा जाता है रिशव देव जी की दो पुत्रियों में से एक पुत्री का नम था ब्राम्मे हमारे पेंतालिस आगमों में से सबसे बड़े आगम का नम है भगवती उसके मंगला चरण में नमो बंभी ये लीबी ये ब्राम्मी लीपी को प्रणाम किया गया है क्योंकि लीपी विद्या सिखानी आदिनाज स्वामी जीने सबसे पहले शुरुवात की तो ब्राम्मी से चालू की सरस्वती को भी हम ब्राम्मी कहते हैं तो उनकी आराधना अपन लोग बहुत जल्दी से जल्दी नक्की करने जा रहे हैं और आप लोगों से कहना चाहूंगा इसकी आराधना के लिए आप लोग जो भी लाब लेना चाहते हैं लाब यानि की उपस्टित रहना चाहते हैं और उसमें जुड़ना चाहते हैं वे लोग अपना अपना नाम जल्दी लिखा दे ताकि अपन लोग उनको तो आराधना मंत्र दे हैं और वो प्रक्रिया कल के दिन वेख्यान में अपन लोग अवश्यमेव चालू कर दे गए तो आप लोगों को यह भी खास सूचन देना चाहता हूँ कि सरस्वती माता का पूजन सरस्वती माता के इशुरुत देवी माता की अराधना अपने संग में होने जा रही है उसके लिए भी अब आप लोग आपने आपको तयार के जिएगा तयार के जिएगा और जल्दी से जल्दी अपने नाम वेवस्था के अनुसार लिखवाएं इतना